तो दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। वॉच बांग्ला नाम का ये मेरा एक चैनल है जिसे कि मैंने अभी से एक महीने पहले स्टार्ट किया था। मुश्किल से इस चैनल पे मैंने आठ से नौ वीडियो अपलोड किए हैं। उसी में मेरे देख सकते हो 700 से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं और लास्ट कुछ दिनों में मेरे वीडियोस पे ऑलमोस्ट दो से चार लाख व्यूज़ तक आया है। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। स्टार्टिंग जब मैंने किया था तो यहाँ पे देख सकते हो किसी में आठ हज़ार व्यूज़ तो किसी में एक हज़ार तो किसी में तीन हज़ार इस तरह से व्यूज़ आते थे। हालांकि मेरे वीडियो का कंटेंट बहुत अच्छा था, उस वजह से मेरा तीन हज़ार, चार हज़ार, आठ हज़ार व्यूज़ आता है। और कई सारे लोगों का तो कंटेंट ही अच्छा नहीं होता तो उसका व्यूज़ आने का तो मतलब कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। देख सकते हो एक हज़ार, डेढ़ हज़ार इस तरह से व्यूज़ आता था। लेकिन यहाँ पे मैंने एक चीज़ किया जिसके बाद मेरे व्यूज़ एकदम बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार तक पहुँच गए। आखिर मैंने क्या किया? तो सिंपल सी बात है, मैंने सीधे अपने ऑडियो क्वालिटी को ही चेंज कर दिया। एक वीडियो में सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरत होता है? वीडियो से ज़्यादा ऑडियो क्वालिटी का ज़रूरत होता है। जिसके बाद आप अपने आंखों के सामने देख सकते हो मेरे वीडियोस पे पचास हज़ार व्यूज़ आने लगे, पचास हज़ार, बीस हज़ार, तेईस हज़ार देख सकते हो व्यूज़ आने लगे। देख सकते हो वॉच टाइम कितना बढ़ गया। और आप सभी को जैसा कि पता है वॉच टाइम बढ़ेगा तो मेरे भैया व्यूज़ आना कंफर्म है। और वॉच टाइम कैसे बढ़ेगा? जब आपका बोला हुआ बात आपके ऑडियंस को पसंद आए। जैसे कि अभी मैं बात कर रहा हूं, अगर यही चीज़ आपके कानों में चुभने लगे, दुखने लगे, तो आप जो है वीडियो नहीं देखोगे। अगर ये सॉफ्ट लगे, प्यारा सा लगे, तो आप वीडियो को देखोगे। यहाँ पे दूसरे वाला में भी दिखा देता हूँ, बाईस हज़ार, तेईस हज़ार, मतलब व्यूज़ तो मेरा नॉर्मल हो गया था। बाईस हज़ार, तेईस हज़ार के नीचे कोई व्यूज़ ही नहीं आ रहा मेरे भाई, नॉर्मल है। और अभी भी 24 आवर्स के अंदर एक हज़ार छः सौ से ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं इस पे, जबकि मैं वीडियो अभी अपलोड भी नहीं कर रहा। मैं इन वीडियो चैनल्स पे एक हफ्ते में बस एक ही वीडियो डालता हूँ। तो इतना ज़्यादा व्यूज़ आखिर कैसे आ सकता है? क्या ऑडियो क्वालिटी इतना इंपॉर्टेंट है? क्या ऑडियो इतना ही मैटर करता है एक वीडियो में? चलो आपको मैं लाइव दिखाता हूं। तो दोस्तों अभी आप जो ये ऑडियो सुन रहे हो ये मेरे फोन से यहाँ से रिकॉर्ड किया हुआ नॉर्मल ऑडियो है, जो कि मैं आपको सुना रहा हूँ। अब दोस्तों इसके बाद जो आप ये ऑडियो सुन रहे हो ये हमारे इसी फोन से रिकॉर्ड किया हुआ ऑडियो है, जिसको मैंने एक क्लिक में बस एडिट किया और हमारा ऑडियो देख सकते हो कितना प्रोफेशनल लग रहा है। अभी कई सारे लोग सोच रहे होंगे जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ऑडियो सुनाया वो मैंने अपने जो है माइक से, इस वाले माइक से रिकॉर्ड किया होगा। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि वो मेरे फ़ोन से रिकॉर्ड किया हुआ ऑडियो था। जो हमारे फ़ोन के अंदर जो माइक होता है उसी से नॉर्मली जो हम बात करते हैं वैसे ही मैंने रिकॉर्ड किया था। पहले क्वालिटी बहुत ही गंदी आती है, लेकिन जो मैं आपको एडिटिंग करना सिखाऊंगा चुटकियों में उसका क्वालिटी बढ़ जाएगा और उसके बाद लगेगा जैसे कि आपने खुद माइक से रिकॉर्ड किया है। मुझे पता है कि कई सारे लोगों को इसके बारे में विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन मैं बता दूं कि हाँ मेरे भाई, चलो मैं आपको करके दिखाता हूं। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि किस तरह से आप ये चीज़ कर सकते हो, पहले एक चीज़ समझ लो।
मान लो कि मेरी जो ये वीडियो की क्वालिटी है ये थोड़ी सी गंदी है, मान लो कि थोड़ा आपको ब्लर दिखाई दे रहा है, लेकिन मेरा ऑडियो जिस तरह से अभी आप सुन रहे हो क्लियर सुनाई दे रहा है। आप इस वीडियो को पूरे अंत तक जरूर देखोगे। लेकिन उसी जगह अगर मेरा ऑडियो एकदम बकवास है, साइड से बातें आ रही है, नॉइज़ आ रहा है, और उसके बदले में मेरा वीडियो एकदम चकाचक देख सकते हो, जैसा क्वालिटी अभी दिख रहा है वैसा ही आपको दिखेगा, तो आप उस वीडियो को नहीं दिखोगे। क्योंकि ऑडियो एक ऐसी चीज़ है जो कि अगर अच्छे से सुनाई ना दे या फिर अच्छी ना लगे तो सर दुखने लगता है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि ऑडियो क्वालिटी जितनी ज़्यादा आप इंप्रूव करोगे, हालांकि वीडियो भी मैटर करता है, लेकिन ऑडियो जितना ज़्यादा इंप्रूव करोगे उतना ही ज़्यादा आपका व्यूज़ बढ़ता जाएगा। और यहाँ पे कोई प्रोफेशनल माइक की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास हेडफोन है उसके माइक से भी रिकॉर्ड कर सकते हो, अदरवाइज दोस्तों डायरेक्ट अपने फोन को इस तरह से आपको पकड़ना है, अपने यहाँ पे मुंह के नीचे इस तरह से पकड़ना है। पकड़ने के बाद आप डायरेक्ट यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, एकदम क्रिस्टल क्लियर ऑडियो आएगा और बाकी जो भी नॉइज आएंगे वो सारे नॉइज एक क्लिक में मैं आपको हटाना सिखा दूंगा। तो अब आपने ऑडियो तो रिकॉर्ड कर लिया, लेकिन उसे एडिट कैसे कर सकते हैं, उसके लिए आपको क्या करना है, ऑडियो इनहेंसर एडोबी आपको सर्च करना है, ठीक है ना। एडोबी ऑडियो इनहेंसर जैसे आप सर्च करते हो ये वाला वेबसाइट आएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको ऊपर आपको क्विक टूल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिस पे आपको क्लिक करना है। इनहेंस स्पीच लिखा हुआ है तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले तो सैंपल यहाँ पे दिया हुआ है, इसे आप ऑन ऑफ करके सुन सकते हो। मैं यहाँ पे नहीं सुना रहा। आपको क्या करना है, यहाँ पे साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका अकाउंट है, चाहे वो फेसबुक हो, जीमेल हो या फिर एप्पल का अकाउंट हो, या फिर जीमेल आईडी डाल के आप सीधे अकाउंट यहाँ पे एक बना लेना। उसके बाद यहाँ पे बोलेगा आपको ऑडियो अपलोड करने के लिए, तो सिंपली आपको ऑडियो को जो है चूज कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे जाके अपना ऑडियो चूज कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ओपन पे क्लिक करके हम इसे ओपन करेंगे और ये थोड़ा सा टाइम लेगा, कभी-कभी ये 10 मिनट तक भी ले सकता है। जितना लंबा आपका ऑडियो रहेगा उतना ही ज़्यादा ये टाइम लेगा। फिलहाल देख सकते हो ये फ्री में सबको प्रोवाइड करा रहा है, लेकिन मैं गारंटी देके कहता हूँ एक से दो महीने के अंदर जो है ये फ्री प्लान बंद कर देगा। उसके बाद ये हर एक ऑडियो के लिए पैसे चार्ज करेगा। तो फाइनली हमारा ऑडियो रेडी हो चुका है। इसके बाद चाहे तो आप यहाँ पे दूसरा ऑडियो भी अपलोड कर सकते हो, अदरवाइज सीधे डाउनलोड पे क्लिक करोगे आपका ऑडियो डाउनलोड होके आ जाएगा। यहाँ पे डायरेक्ट आप इस पे क्लिक करके इसे जो है प्ले कर सकते हो और जहां चाहे यूज कर सकते हो। तो जैसा कि मैंने आपको दिखाया, इतने आसान तरीके से आप जो है अपने ऑडियो को रिकॉर्ड करके एडिट करके अपने वीडियो को प्रोफेशनल लेवल पे ला सकते हो बहुत ही आसानी से। तो जाओ यूज करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। ऐसे वीडियोस हमेशा हमारे चैनल पे आते रहते हैं।